गाइज, microsoft excel में आपने डाटा एंट्री के लिए यूजर फॉर्म ज़रूर बनाए होंगे, नहीं बनाए होंगे तो आपने सीखा ज़रूर होगा, लेकिन आज हम सीखेंगे बिल्कुल हट के एक amazing fully automatic data entry form create करना। किस प्रकार क्रिएट करेंगे ये जान लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैंने एक data entry form डिज़ाइन किया है और ये डेटाबेस है जहाँ पे पूरा डेटा स्टोर होगा। देखिए, कोई भी हम एंट्री करते हैं, मैं यहाँ पे एंट्री कराता हूँ मनोज, फटाफट एंट्री कराऊंगा, स्पेलिंग वगैरह पे ध्यान मत देना, जो भी हम यहाँ पे डाल रहे हैं। डेट ऑफ बर्थ डाल लेता हूँ मैं, जेंडर चुनेंगे, सिटी हम डालेंगे, स्टेट डाल नहीं सकते, स्पेलिंग का मिस्टेक नहीं होना चाहिए। यहाँ पे हम चुनेंगे, ड्रॉप डाउन मैंने बना रखी है, कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर हम यूज़ करेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर मैंने डाला है और ज्वाइनिंग डेट भी हम डाल लेते हैं। ठीक है, क्लास हमने डाला यहाँ पे ट्वेल्थ और कोर्स हमने कौन सा लेना है, कोर्स यहाँ से फिल करा लेंगे। देखो अभी भी मैंने सारी डिटेल फिल कर दी, लेकिन अभी भी यहाँ पे सबमिट बटन मेरा चालू नहीं हुआ है। जैसे यहाँ पे टर्म कंडीशन पे क्लिक कराता हूँ तब सबमिट बटन चालू होगा। सबमिट कराएंगे बटन पे तो देखो हमारा यहाँ पे डेटा एंट्री थोड़ा सा फ्लैक्चुएट हुआ है ना, टाइम थोड़ा ज़्यादा लग गया, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यहाँ पे मेरे सिस्टम पे काफ़ी लोड पड़ा हुआ है, रिकॉर्डिंग भी चल रही है और भी प्रोग्राम चल रहे हैं। डेटाबेस में जाते हैं, देखो मैंने जो एंट्री करी थी वो यहाँ पे अब फिल हो चुकी है। इसी प्रकार दूसरी एंट्री करेंगे तो देखो हम चेक बॉक्स पे चेक है पहले ही, लेकिन अभी भी ये नहीं चल रहा। कब चलेगा? जब हम या तो पूरा डेटा एंट्री करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे डेटा एंट्री कर रहा हूँ तो आप देख रहे हो यहाँ पे जो मैंडेटरी स्टार दिखा रहा है, ये जैसे एंटर प्रेस करेंगे देखो यहाँ पे ये क्लियर हो गया है ना। ऐसे दूसरी एंट्री करते हैं, आगे चलते हैं, ये साथ साथ हमारे चेक बॉक्स क्लियर भी होते जा रहे हैं। ये हमने कहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे हमने लिखना है, डेट ऑफ बर्थ में आएंगे, कोई भी हम डेट ऑफ बर्थ यूज़ करते हैं, ये भी देखो हमारा चेक हो गया। यहाँ पे सी टी एम डालते हैं, वो भी चेक हो गया। इधर हम स्टेट चुन लेते हैं, ये भी चेक हो गया। और कॉन्टैक्ट नंबर के अंदर हम कॉन्टैक्ट नंबर डाल देंगे, ठीक है। दूसरा आपको क्या देखने को मिल रहा है, दूसरा हम जैसे ही लिख रहे हैं तो ये जो ग्रे कलर है सेल का, और जैसे ही हम कोई भी यहाँ पे एंट्री करते हैं तो देखो वो कलर भी यहाँ पे वाइट हो रहा है साथ साथ, है ना। क्लास डालते हैं और कोर्स भी हम यहाँ से चुन लेते हैं ड्रॉप डाउन से। देखो अब ये सबमिट बटन चल गया, जैसे मैंने ये एंट्री पूरी करी है। चेक बॉक्स हमारा पहले ही था, इसको अनचेक कराते हैं तो फिर से ये डिसेबल हो जाता है, और जैसे इस पर चेक कराएंगे ये इनेबल हो जाएगा बटन, और इस पर जैसे हम एंटर करेंगे तो हमारी दूसरी एंट्री भी सबमिट हो जाएगी। लीजिए यहाँ पे जाके देखते हैं, देखो दूसरी एंट्री भी हमारी सबमिट हो चुकी है। तो इस प्रकार का एक automatic, fully automatic data entry form इस प्रकार का मैं पहले भी बता चुका हूँ।
इसमें यदि आपको कोई चेंजिंग चाहिए तो वो भी हमको कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। तो इसको पहले हम बिल्कुल स्टार्टिंग से बनाना सीख लेते हैं, राइट। तो देखिए सबसे पहले तो हम इसको डिज़ाइन करने से स्टार्ट करते हैं। मैंने एक सीट ली है, ये फॉर्म की सीट है और एक मैंने डेटाबेस की सीट यहाँ पे ली है, राइट। तो वापस से फॉर्म को डिज़ाइन करते हैं, डेटाबेस को हमको डिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं है, फॉर्म को करेंगे। तो फॉर्म को डिज़ाइन करने के लिए आप किससे रिलेटेड data entry form बना रहे हैं उससे रिलेटेड सारी फील्ड यहाँ पे डाल लें। इनको जैसे मर्जी डिज़ाइन करना चाहें आप कर सकते हैं। मैंने इस प्रकार से डिज़ाइन किया है। मैं बीच की रो का साइज़ थोड़ा सा कम करा देता हूँ, ठीक है। इन सभी रो का मैं साइज़ थोड़ा सा कम करा देता हूँ, क्लियर। तो थोड़ा सा और अच्छा लुक मिलेगा। इनको हमने और थोड़ा सा डिज़ाइन करा लेना है, इसको बाद में कराएंगे। जो जो फील्ड हमने टेक्स्ट डालने उनको हम बॉर्डर दे सकते हैं, कलर दे सकते हैं। इसमें कोई भी ग्रे कलर हमने डाल दिया ताकि जब फिल करें तो ये वाइट कलर से हो जाए, ऐसी कंडीशन फॉर्मेटिंग हम लगा देंगे यहाँ पे। अब देखिए ये सारे इस प्रकार से नज़र आ रहे हैं, है ना। यहाँ पे हम कंडीशन फॉर्मेटिंग लगाएं कि सभी को हम सेलेक्ट रखेंगे पहले तो, और यहाँ से इस जगह से हम ये कलर तो हटा देते हैं, यहाँ पे कर देंगे हम नो फिल, और हम ले लेंगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग को। कंडीशन फॉर्मेटिंग के अंदर न्यू रूल्स पे जाएंगे और यहाँ पे हम करेंगे देखो ये वाला format only cell that contains, और यहाँ पे हम ब्लैंक्स को चुन लेंगे, ठीक है। ब्लैंक्स रहे तो हमारा किस प्रकार का कलर हो, हम कोई भी लाइट कलर यूज़ करा लें, ओके कर देंगे, अप्लाई कर देंगे। तो देखो यहाँ पे ये ब्लैंक्स है तो ये अब कलर आ गया। हम यहाँ से कलर करते तो परमानेंट कलर रह जाता। हम यहाँ पे कुछ भी टाइप करते हैं, एंटर प्रेस कराएंगे तो ये वाइट हो जाता है, राइट। वापस अंडू करा लेते हैं। यहाँ भी हमको कुछ डॉट्स चाहिए, मैंने क्लियर किया तो देखो सब कुछ ही क्लियर हो गया। यहाँ पे मैं सब जगह डॉट्स डाल लूँगा। यहाँ पे हम प्रेस करेंगे शिफ्ट के साथ कोलन का और कंट्रोल एंटर प्रेस करा देंगे तो सब जगह देखो एक साथ डॉट हमारे फिल हो गए। अलाइन करा लेते हैं इसको सेंटर से मैं। तो ये इतना काम हमारा फॉर्मेटिंग का हो गया। ये सेल देखो यहाँ पे थोड़ा सा हमने जब सेल का साइज़ कम किया तो छुप गया, इसको नीचे तक हम फिर से मर्ज करा लेंगे, कंप्लीट हो गया मर्ज हमारा। अब हमने क्या करना है कि जैसे यहाँ पे लिखें तो यहाँ पे जैसे ये चेक हो जाए और सारे मैंडेटरी भी हो, तो हम सभी जगह देखो एक बार सेलेक्ट कर रहे हैं, उसके बाद इनको सेलेक्ट रखेंगे ताकि बार-बार हमको सेलेक्ट करने की ज़रूरत ना पड़े। यहाँ तक हम सेलेक्ट करा लेते हैं, इसका साइज़ बाद में कम करा देंगे। यहाँ पे हम एक छोटा सा फॉर्मूला लगा लेते हैं जो कि ये इफ़ का, कि यदि देखो सभी को सेलेक्ट कर रखा है मैंने ताकि फॉर्मूला सभी में फिल हो जाए, कि भाई यदि ये सेल हमारा इक्वल टू ब्लैंक, यदि ये खाली है तब यहाँ पे हम एक स्टार लगा दें, एक एस्टरिस्क का साइन, वरना हम यहाँ पे एक ले लेते हैं। अब ये बताता हूँ मैं मैंने वन क्यों लिया है, ठीक है। अब कंट्रोल एंटर प्रेस करा देंगे तो फॉर्मूला सभी जगह फिल हो जाएगा। इसका कलर भी चेंज करा देते हैं हम, टेक्स्ट का कलर कर देते हैं यहाँ पे इनका रेड। तो देखो आप रेड कलर के हमारे पास ये मैंडेटरी स्टार आ रहे हैं, ये सारी फील्ड मैंडेटरी है। अब जैसे ही यहाँ पे कुछ फिल हो तो ये टिक मार्क भी आना चाहिए, तो सेलेक्ट रहने देंगे। उसी पोजीशन में हम जाएंगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग के अंदर और चले जाएंगे यहाँ पे हम न्यू रूल्स के अंदर। न्यू रूल्स पे यही हम पहले वाला सेलेक्ट रखेंगे ना, cell based on their values, और यहाँ पे हम चुन लेंगे आइकन सेट। अब आइकन सेट के अंदर हम आइकन सेट कराएं, हमने राइट का साइन लगाना है करेक्ट वाला, तो यहाँ से आइकन सेट हम चुन ले करेक्ट वाला, तो एक ही लगाना है, बाकी नहीं लगाने, तो इनको हम नन कर देंगे। उसके लिए हम यहाँ पे कर देंगे नो आइकन, नहीं चाहिए हमको, और यहाँ भी कोई आइकन नहीं चाहिए, एक ही चाहिए। अब एक ही आइकन चाहिए, कब आए, जब यहाँ पे ब्लैंक की बजाय कुछ लिखा हो, करेक्टर एक लिखा हो या एक से ज़्यादा, जो भी सेल में लिखा हो, इसलिए हमने एक लिया था, ध्यान आ गया। तो यहाँ पे हम डाल देंगे वैल्यू के अंदर वन, वन या उससे ज़्यादा, ग्रेटर देन इक्वल टू, तो ये टिक मार्क आ जाए, वरना यदि ज़ीरो है, लेस देन इक्वल टू ज़ीरो, तो कोई भी यहाँ पे आइकन ना आए, बस ओके करा देंगे। हो गया सभी जगह काम फिट। ले लो, अब हमारा इसका कोई काम नहीं, इसको भी हम कम करा लेते हैं, ये लीजिए। अब देखो यहाँ पे मैं कुछ भी टाइप कराता हूँ, एंटर प्रेस कराएंगे तो देखो यहाँ पे टिक मार्क आ रहा है, यानी कि ये एंट्री हो चुकी है। लग रहा है ना थोड़ा अट्रैक्टिव। वापस अंडू करा लेते हैं इसको। अब जेंडर के लिए भी हमने लेना है, इसको भी मैंडेटरी करा लेते हैं। इसी को हम यहाँ से कॉपी कराएंगे और यहाँ पे करा देते हैं पेस्ट, तो ये भी मैंडेटरी हो गया। यहाँ पे देखो कुछ भी टाइप करते हैं तो ये भी आ रहा है, लेकिन यहाँ पे हमने टाइप नहीं कराना है। यहाँ पे जेंडर के लिए हम रेडियो बटन लगा दें, है ना, टिक करें उसके ऊपर। तो डेवलपर टैब में जाएंगे, आपके पास देखो डेवलपर टैब नज़र आ रही है। यदि आपके पास नहीं है ये डेवलपर टैब, तब फाइल में चले जाएं और यहाँ पे आपको मिलेगा ऑप्शन। ऑप्शन के अंदर यदि आप ऑफिस 2007 यूज़ कर रहे हैं तो सबसे ऊपर आपको मिलेगा पॉपुलर टैब, और पॉपुलर टैब के अंदर आपको यहीं पे मिल जाएगा शो डेवलपर टैब। और यदि उसे अबाउ वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो चले जाए कस्टमाइज रिबन, और कस्टमाइज रिबन के अंदर यहाँ पे देखो मिल रहा है डेवलपर, है ना, इसको चेक कर ले, मेरे पास ऑलरेडी चेक्ड है, ओके कर देंगे। इधर डेवलपर के अंदर आपको मिलेगा इंसर्ट का ऑप्शन, और यहाँ पे आपके पास सारे बटन आपको मिल जाएंगे। देखो मेरे पास ये रहा बटन, है ना, ऑप्शन बटन, इसी को ले लेना है और यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेंगे ऑप्शन बटन को, ठीक है। इसको एडजस्ट करा लेते हैं हम, इसी को हम कॉपी कराएंगे, कंट्रोल डी, और इधर रख देंगे, इनके नाम चेंज कर लेंगे। इसको तो हम क्लिक करा के कर देंगे फीमेल, और इसको क्लिक करा के हम कर देंगे मेल। इसके अंदर हम यहाँ पे आके मेल टाइप करेंगे। मैं इसको हटा के करा देता हूँ यहाँ पे मेल। बस हो गया इतना काम। एक हमने चेक बॉक्स लेना है, किसके लिए, हमने टर्म्स एंड कंडीशंस के लिए। तो इन दोनों को मैं फ़िलहाल मर्ज करा लेता हूँ और मर्ज करा के यहाँ पे लिख देता हूँ terms and condition, right. Terms और कंडीशन के अंदर यहाँ पे हमको एक चेक बॉक्स भी लगाना है। तो फिर से डेवलपर में जाएंगे और यहीं पे इंसर्ट के अंदर आपको एक चेक बॉक्स भी मिल जाएगा। यहाँ पे हम चेक बॉक्स एक ड्रा करा देंगे, क्लियर। इसके अंदर जो भी टेक्स्ट लिखा है उसको हटा देंगे। देखो ये काम कर रहा है चेक बॉक्स, इसको हम थोड़ा सा इधर से नज़दीक कर लेते हैं, राइट। ये हमारा चेक बॉक्स हो गया टर्म एंड कंडीशन के लिए। इस सेल को भी बोल्ड करा देते हैं ताकि अलग से नज़र आ जाए। अब पहले तो इस फॉर्म को एक्टिव कराएं। एक्टिव कराने के लिए भाई हमारे पास जितने सेल हैं जब तक ये फिल हो जाएं, कितने हैं, तीन और तीन छः और चार दस, दस के दस फिल हो जाएं तब हमारा सबमिट बटन चालू। और इन दस के अलावा हमारे ये दोनों भी चलने चाहिए, इन दोनों पे टिक रखेंगे तब हमारा सबमिट बटन चालू होगा। तो यहाँ पे हम सबमिट बटन भी बनाएंगे और कैंसिल बटन भी बनाएंगे। तो सबसे पहले तो हम ऑप्शन बटन को चालू करेंगे। किसी भी बटन पे हम एक बार कंट्रोल के साथ क्लिक कराएंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक यूज़ करेंगे और चले जाएंगे फॉर्मेट कंट्रोल पे, ठीक है। यहाँ पे करना है हमने चेक्ड और यहाँ पे देना है सेल लिंक। तो टेम्परेरी कोई भी बाहर एक सेल हम दे देते हैं, मैं ये सेल दे देता हूँ और ओके करा देता हूँ। यहाँ पे देखो टू आ गया। क्यों आ गया टू? क्योंकि ये फीमेल पे सेलेक्ट है। जैसे मेल पे क्लिक करता हूँ तो वन हो जाता है, फीमेल पे करता हूँ तो टू हो जाता है। ये चल गया, इसका काम भी आएगा, अभी बताता हूँ कहाँ पे काम आएगा। पहले हम इसको भी चालू करा लें। कंट्रोल के साथ क्लिक कराएंगे, राइट क्लिक और फॉर्मेट कंट्रोल। फॉर्मेट कंट्रोल के लिए इसको भी हम करेंगे चेक्ड और इसके लिए सेल एड्रेस इससे नीचे वाला डाल देते हैं, ओके। तो ये क्या कह रहा है, ये ट्रू दिखा रहा है क्योंकि ये चेक है। अनचेक रहेगा तो ये फॉल्स रहेगा, चेक करेंगे तो ये ट्रू रहेगा। अब जैसे इनमें भी हमने एंट्री करनी है, जब ये सारी एंट्री फिल हो तभी तो हमारा सबमिट बटन चालू हो ना। तो ये चीज़ हम किस प्रकार करेंगे, देखिए यहाँ पे हम एक फंक्शन यूज़ करेंगे काउंटा का, ठीक है। इसी सेल के अंदर कर लेते हैं, लगातार एक ही कॉलम को हमको हाइड करना पड़ेगा। फिर काउंटा के अंदर हमने ये सारे सेल दे देने, ये कंट्रोल के साथ ये, ये वाला, ये वाला, ये और ये सारे सेल हम कंट्रोल के साथ सेलेक्ट करा देंगे बस, और ब्रैकेट क्लोज करा देंगे और एंटर प्रेस करा देंगे। काउंटा क्या काम करता है, वो फिल सेल को काउंट करता है। यहाँ पे ज़ीरो दिखा दिया क्योंकि कोई भी फिल नहीं है। यहाँ पे जैसे हम फिल करेंगे तो ये एक काउंट हो गया, दूसरे को हम फिल कराएंगे तो ये दो काउंट हो गया। तो यहाँ पे नौ के नौ हमारे काउंट हो जाएंगे और जब नौ के नौ फिल हो जाएंगे तो हमारा सबमिट बटन भी चल जाएगा। अब इसमें देखो मैं कुछ लिख रहा हूँ तो ये, ये सेंटर से अलाइन, लेफ्ट से अलाइन हो रहा है ना, हमने इसको लेफ्ट से किया है अलाइन। बोल्ड करना चाहें इसको बोल्ड करा सकते हैं, हमने बोल्ड नहीं किया था, एक बार बोल्ड और करा, करा लेते हैं इसको सभी को।
तो यहाँ से फटाफट मैं सेलेक्ट करके बोल्ड भी करा देता हूँ, थोड़ा सा और अट्रैक्टिव नज़र आ जाएगा। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे हमने इन सेल को तो यहाँ पे काउंट करा लिया जहाँ ये जीरो दिखा रहा है, और साथ में एक ही चेक बॉक्स भी हमारे पास जिसका ये रिजल्ट यहाँ पे दिखा रहा है। तो हमने इन दोनों को कंबाइन करा लेना है, क्योंकि ये जब सारे एक्टिव होंगे तभी सबमिट बटन चालू हो। तब यहाँ पे हम इन दोनों को जोड़ देंगे। किस किस प्रकार से, मैं यहाँ पे करता हूँ एक फंक्शन एंड फंक्शन, और एंड के अंदर हम पहला तो दे देंगे लॉजिक ये, भाई ये हमारा बराबर हो किसके, ये बराबर हो ट्रू के, और दूसरा हमारा ये बराबर हो नो के। नो के नहीं, हमारे पास तो यहाँ पे दस सेल है ना, तो हम इक्वल करेंगे इसको टेन के, ठीक है, ये टेन के बराबर हो जाए। यहाँ पे दस सेल हैं तो दस यहाँ पे काउंटिंग आनी चाहिए, और एंटर प्रेस करा देंगे। तो देखो अभी ये फॉल्स है। तो हम क्या करें, सभी जगह एक बार फिल करके देखते हैं क्या ये हमारा काम कर रहा है। हम देखो यहाँ पे सभी जगह कोई भी वैल्यू फिल करा देते हैं एक बार, सब जगह फिल हो गई। अभी भी ये फॉल्स है, ये तो दस हो गया लेकिन ये ट्रू नहीं हुआ। ये कब होगा, जब यहाँ पे क्लिक करेंगे, चेक करेंगे तो देखो ये हो गया ट्रू। तो अब जैसे ये ट्रू होगा तब हमारा सबमिट बटन चालू हो जाएगा। कोई भी एक यदि ब्लैंक है सेल तब भी ये फॉल्स रहेगा, या फिर ये अनचेक है तब भी ये फॉल्स रहेगा। क्लियर। तो अब मैं सब जगह से ये क्लियर करा देता हूँ, सारा कुछ डिलीट करा देते हैं, इसको भी हम सभी को इनको डिलीट करा देते हैं। अब यहाँ पे अगर सिटी के अंदर या फिर आप कोर्सेज के अंदर यहाँ पे डेटा वैलिडेशन लगाना चाहते हैं, ड्रॉप डाउन बनाना चाहते हैं तो वो बना सकते हैं। ड्रॉप डाउन के लिए सीधा हमने डेटा वैलिडेशन में जाना है, उसके लिए डेटा टैब में जाएंगे और यहाँ से करेंगे हम डेटा वैलिडेशन। इसके अंदर कोई भी लिस्ट आपने बना के रखी है तो वो लिस्ट चुन सकते हैं, या फिर मैनुअली मैं कुछ यहाँ पे डाल देता हूँ। जैसे कि हमने सिटी या स्टेट चुनना है, सिटी में लगा रहे हैं हम, तो सिटी की बजाय हम स्टेट पे लगा लेते हैं ताकि एक दो स्टेट हम डाल दें, बस उसके बाद हमारा काम चल जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा। आप सब जगह उसी प्रकार से ड्रॉप डाउन बना सकते हैं। यहाँ पे मैं करता हूँ, एक हो गया हमारा पंजाब हो गया, यूपी हो गया और एक एमपी ले लेते हैं, ठीक है, ओके करा देंगे। तो यहाँ पे देखो एक डेटा वैलिडेशन लग जाएगा आपके पास, आप यहाँ से स्टेट सीधा चुन सकते हैं। क्लियर। इसी प्रकार कोर्स भी अफोर्ड के लिए, कोर्स हम कौन कौन से अफोर्ड हो रहे हैं तो हम यहाँ भी लिस्ट लगा लेंगे और लिस्ट के अंदर सारे कोर्स डाल देंगे। हमने कर दिए H T M L, basic, M S office, Tally, Java, C, C plus plus, इस प्रकार से हम कोर्सेज भी डाल देंगे। ओके, तो देखो हमारे पास सारे यहाँ पे कोर्स की भी एक लिस्ट बन के तैयार हो जाएगी। क्लियर। अब बटन भी बना लेते हैं। बटन बनाने के लिए आप थोड़ा सा नीचे आ जाएं कहीं भी, ठीक है, और यहाँ पे एक रो को थोड़ा सा बढ़ा लें ताकि हमारे पास थोड़ी सी इमेज, बड़ी सी इमेज बन जाए, ठीक है। इसके अंदर तो हम लिख देते हैं सबमिट और यहाँ पे लिख देते हैं हम क्लियर का लिए, हो गया। इन दोनों को हम अलाइन कर लेते हैं अच्छी तरह से। इसको थोड़ा और ऊपर कर लेता हूँ मैं ताकि आपको नज़र आ जाए। इसके लिए हम इसका फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ा सा बढ़ा दें, अलाइन कर लेते हैं सेंटर पे, बोल्ड करा देते हैं और इसका कलर तो हम कर देंगे रेड, ये कैंसिल का है, और इसका कलर हम कर देते हैं ग्रीन, लेकिन अभी ग्रीन नहीं करेंगे, अभी इसको मैं थोड़ा सा ये लाइट करके छोड़ देता हूँ और टेक्स्ट कलर वाइट करा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये डिसेबल नज़र आना चाहिए और बाद में ये एक्टिव होना चाहिए। तो क्या करें इसके लिए, हम इस पर कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगा देंगे। तो उसके लिए हम सीधा कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाएंगे और चले जाएंगे न्यू रूल्स में, ठीक है। न्यू रूल्स के अंदर यहाँ से हम चुनेंगे use a formula to determines which cell to format, ठीक है। थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना, बिल्कुल आसान है, ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम करेंगे इक्वल टू क्या, इक्वल टू क्या भाई, इक्वल टू हमारा जो ये आया था, ये सभी को हमने ट्रू कर दिया था ना, इन दोनों को मिला के ट्रू कर दिया था। ये यदि इक्वल टू ट्रू, तब ट्रू हो तो क्या हो जाए, उसकी फॉर्मेटिंग चेंज हो जाए, उसको हम कर देते हैं भाई ग्रीन कलर से, और टेक्स्ट हमारा जैसा था वैसा ही रहे, ओके करा देंगे और ओके करा देंगे। तो यहाँ पे फॉल्स है तो अभी देखो ये वैसा का वैसा है, है ना। यदि यहाँ पे हम ट्रू कराते हैं, मैं एक सारे सेल फिल कराता हूँ, ये ट्रू करेंगे तभी तो ट्रू होगा ना, सारे फिल करेंगे तभी ट्रू होगा। एक बार यहाँ पे फिल करा देते हैं सारे सेल और इसको भी चेक कराऊंगा तो देखो ये ट्रू हो गया, और ये जैसे ही ट्रू हो गया तो ये ग्रीन हो गया, तो ये एक्टिव हो जाएगा जैसे ही वो ट्रू होगा। इतना काम हमारा हो गया। अब क्या करें, इसको हम यहाँ से करेंगे कॉपी, कंट्रोल सी, और हमने थोड़ा सा ऊपर आके यहाँ पे करा देना है राइट क्लिक करके पेस्ट स्पेशल, या फिर आप यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ भी आपको देखो पेस्ट स्पेशल के अंदर आपको मिल रहा है इधर लिंक एज पिक्चर, यहाँ पे क्लिक करा देंगे तो वो एक एज ए पिक्चर यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। हमको ये पिक्चर में पेस्ट कराना है, राइट। और इसको भी हम इसी प्रकार से कॉपी कराएंगे कंट्रोल सी, और यहीं पे आके हम करेंगे इसको पेस्ट और इसको भी कर देंगे एज पिक्चर। दोनों बटन हमारे पास यहाँ पे आ गए। इनको बेशक से और नीचे ले जा सकते हैं ताकि ये हमारे यहाँ पे दिखाई ना दे, तो कुछ रो और मैं इंसर्ट करा लेता हूँ यहाँ पे ताकि ये और नीचे चले जाए, बस उनको हमने दिखाना नहीं है। क्लियर। हमको ये दो बटन नज़र आएंगे यहाँ पे, इन दोनों बटनों पे ही हमने काम कराना है। तो यहाँ से अब मैं सारा डेटा ये डिलीट करा देता हूँ। देखो वो हमारा डिसेबल हो गया अपने आप, है ना। वो कब इनेबल होगा, जब ये एंट्री यहाँ पे होंगी, वरना इस पर क्लिक तो होगा जब हम करेंगे, लेकिन क्लिक करेंगे तो जब एंट्री नहीं होगी तो हमारी डेटाबेस के अंदर जाएगी क्या, राइट। तभी जाएगी एंट्री, तब यहाँ पे कुछ लिखेंगे।
जब तक सारा कुछ नहीं फिल कर देते तब तक ये एक्टिव नहीं होगा। तो ये बड़ा मस्त तरीके से अमेजिंग काम करेगा अभी। अब एक काम और करते हैं, छोटा सा डेटाबेस में जाते हैं और हमारे पास ये जो हेडिंग है इसको कॉपी करके हम फॉर्म के अंदर इसको भी थोड़ा सा नीचे हम यहाँ पे रख देते हैं पेस्ट। अब हमको यहाँ पे क्या चाहिए, नेम चाहिए, है ना, तो सीधा सीधा ये वाला सेल चाहिए। देखो हम यहाँ जो भी लिखेंगे वो हमारा उस सेल में जाना चाहिए वहाँ पे। तो क्या करें, यहाँ पे आके हम यहाँ पे करेंगे इक्वल और ये सेल एड्रेस और एंटर। देखो वो यहाँ पे आ गया। फादर नेम के अंदर इक्वल फादर नेम एंटर। यहाँ पे बच गया डेजिग्नेशन या क्या है यहाँ पे इक्वल टू डी के ऊपर डेट ऑफ बर्थ है, ये डेट ऑफ बर्थ हमारी वहाँ पे जाए एंटर। और जेंडर के अंदर जेंडर चला जाए, तो ये डायरेक्ट नहीं जाएगा जेंडर, किस प्रकार जाएगा, क्योंकि जेंडर तो देखो हमारा इस प्रकार से क्या सेल एड्रेस लेंगे, तो उसके लिए हमने देखो यहाँ पे लिया है। यदि मेल पे चेक करते हैं तो वन आता है, फीमेल पे करते हैं तो टू आता है, है ना। फिर कैसे करेंगे, यहाँ पे हम एक फॉर्मूला यूज़ करेंगे जेंडर के अंदर equal to if bracket start कि यदि ये सेल है ना, वापस नीचे चलते हैं, देखो यहाँ पे फॉर्मूला दिख रहा है आपको, ये सेल बराबर हो वन तब क्या आ जाए यहाँ पे, वैसे यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास लगाने की जरूरत नहीं है, बराबर हो वन के, देन अब इन्वर्टेड लगाएंगे तब आ जाए यहाँ पे मेल, इन्वर्टेड कॉमास क्लोज, वरना आ जाए फीमेल, बस ब्रैकेट क्लोज और एंटर। वहाँ पे देखो वन लिखा था तो यहाँ पे मेल आ गया, टू होगा वहाँ पे तो फीमेल आ जाएगा। सिटी ले लेंगे, इसी प्रकार इक्वल के साथ हम सिटी यूज़ करेंगे। फटाफट मैं यहाँ पे ये फिल करा लेता हूँ, इक्वल और स्टेट इक्वल कॉन्टैक्ट नंबर। तो लीजिए ये सारा काम हमारा हो गया फिर बस। अब हमने एक छोटा सा मैक्रो रिकॉर्ड कराना है। किस प्रकार से रिकॉर्ड कराना है मैक्रो के लिए, पहले तो हम यहाँ पे सब कुछ डिलीट करा लेते हैं या फिर एक एंट्री कर लेते ताकि पता भी चल जाएगा हमको, है ना। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एक एंट्री, यहाँ पे डेटों पर डाल देते हैं हम, मेल हमारा पहले ही चेक है, सिटी हम डाल देते हैं, स्टेट, स्टेट के अंदर हम यूज़ कर लेते हैं, यहाँ पे स्टेट चुन लेते हैं, contact number, registration number, joining date, class और कोर्स के अंदर हम एक कोर्स ज्वाइन करा लेते हैं और इसको चेक भी करा देंगे। देखो सबमिट का बटन भी चालू हो गया। और अब हमने यहाँ पे ये सारा डेटा कॉपी करा लेना है। उसके लिए देखो सिंपल सा हम फिर से डेवलपर में जाएंगे और यहाँ पे करेंगे रिकॉर्ड मैक्रो। यहाँ पे सबसे पहले पूछ रहा है मैक्रो नेम। मैक्रो नेम कोई भी आप डाल सकते हैं, मैं फ़िलहाल मैक्रो वन ही छोड़ रहा हूँ और कर देता हूँ ओके। तो मैक्रो में क्या करेंगे हम, क्या रिकॉर्ड करना है, हमारे पास एंट्री ओके जो यहाँ पे आई है इसको हमने एज इट इज़ यहाँ से करा लेना है कॉपी, कंट्रोल सी, और डेटा शीट में चले जाना है। डेटा शीट के अंदर किसी भी एक ब्लैंक सेल में आ जाएंगे। यहाँ से करेंगे हम control down arrow, control left arrow और कंट्रोल अप एरो। इससे क्या हुआ, इसको ये फर्स्ट सेल ये मिल जाएगा इसको, क्योंकि ये यहाँ से चलेगा, लास्ट में गया, लेफ्ट में आया, अप जाते ही ये फर्स्ट फिल सेल ये मिला। यदि एंट्री हो रखी है कुछ तो जहाँ तक एंट्री है उसको वो फिल सेल मिलेगा, ठीक है। फिलहाल खाली है यहाँ पे तो इसको ये फिल सेल मिला है। यहाँ से हम करेंगे यहाँ पे यूज रिलेटिव रेफरेंस को ऑन और एक स्टेप डाउन आ जाएंगे एरो की से। तो ये क्या करेगा, यदि हमारी एंट्री 10 तक हो रखी है तो जैसे ही मैक्रो चलेगा तो ये लास्ट फिल सेल 10 में पकड़ेगा और एक सेल डाउन आ जाएगा ब्लैंक में और वहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। पेस्ट करने के लिए हम राइट क्लिक यूज़ करके यानी कि पेस्ट स्पेशल करेंगे और उसकी शॉर्ट की है control alt V. Paste special की विंडो आपके पास ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हमने करना है वैल्यू, क्योंकि फॉर्मूले नहीं उठा के लेकर आने, हमने वैल्यू पेस्ट करानी है और ओके करा देंगे। वो पूरी वैल्यू यहाँ पे पेस्ट हो गई। अब देखो कुछ जगह हमारा फॉर्मेट सही नहीं आया। यहाँ पे देखो डेट हमारी सही नहीं है डेट ऑफ बर्थ की, यहाँ भी डेट ऑफ बर्थ सही नहीं आई। तो क्या करें, हम आगे आएंगे एरो की से, एक स्टेप और आगे आएंगे और इसके अंदर हम कर देंगे डेट का फॉर्मेट। होम में जाएंगे और यहाँ पे हम ले लेंगे डेट। इसके बाद और थोड़ा सा आगे जाएंगे, यहाँ पे ये रही डेट हमारी, यहाँ पे फिर से हम फॉर्मेट यूज़ कर लेंगे डेट फॉर्मेट। हो गया इतना काम। कुछ कॉलम्स का साइज़ कम है, ये बाद में अपना एडजस्ट करा लेंगे, पहले इतना बहुत हो गया। अब हमने बॉर्डर भी बनाना है, तो यहाँ से तो पहले आगे चले जाते हैं हम इधर, ठीक है, और इसको हम सेलेक्ट कराएंगे यहाँ पे और करा देंगे बॉर्डर क्लिक। हो गया हमारा काम। बस कहीं भी इसको छोड़ देंगे। और एक काम हमारा गलत हो गया, हमने जैसे ही बाहर गए थे तो उसके लिए हमको यहाँ पे पहले यूज़ रिलेटिव रेफरेंस को बंद करा देना था, वो नहीं कराया था, कोई बात नहीं, कुछ गड़बड़ होगी तो आप समझ तो गए। यहाँ पे यूज़ रिलेटिव रेफरेंस को ऑफ करा के फिर हम इसका बॉर्डर बना देंगे, राइट। हो गया इतना काम। वापस से फॉर्म में जाएंगे, स्क्रॉल करा के ऊपर आ जाएंगे और इधर से जितनी भी हमारी एंट्रियाँ थी इनको अब हमने डिलीट भी करा देना है। सभी को सेलेक्ट कराएंगे और डिलीट करा देंगे, इसको भी हम अनचेक करा देंगे और फर्स्ट सेल के अंदर आके छोड़ देंगे बस, और यहीं पे कर देंगे हम स्टॉप रिकॉर्डिंग। इतना काम हो गया। इसी प्रकार इसके लिए एक मैक्रो और रिकॉर्ड करेंगे, फिर से रिकॉर्ड मैक्रो पे जाएंगे, ये मैक्रो 2 है हमारा, ओके करेंगे। भाई हमने 1 2 3 4 5 जितने भी हमने एंट्री करी है सारी की सारी हमारी क्लियर हो जाएं। हम कर देंगे यहाँ पे अब डिलीट प्रेस और इस पे आके फिर से छोड़ देंगे और फिर से मैक्रो को स्टॉप करा देंगे। दोनों मैक्रो हमारे रिकॉर्ड हो गए। अब इस पे हमने एक मैक्रो को अप्लाई कराना है, राइट क्लिक यूज़ करेंगे, असाइन मैक्रो, मैक्रो हमारा एक नंबर, इस पे करना है ओके, और इसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे, असाइन मैक्रो, इसके ऊपर हम मैक्रो नंबर दो को और ओके। अब देखो इन दोनों को चला के देखिए। सबसे पहले यहाँ पे कुछ हम एंट्री करें, मैं यहाँ पे कुछ एंट्री करा देता हूँ। ये कहाँ पे भाग गया, ये मिसमैच कर रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने स्टेट लिए हुए हैं। यस, येलो येलो येलो, यहाँ भी कुछ भी नहीं लिख सकते, ऐसे हमने यहाँ भी पिक करना पड़ेगा। और देखो हम यहाँ पे क्लियर पे क्लिक करते हैं, देखो सही चल रहा है ये वाला। इसको चेक करें, एक एंट्री डालते हैं। फिलहाल हमने यहाँ पे देखो एक एंट्री करी है, इसका हम थोड़ा सा साइज बढ़ा लें तो ये जो छुप रहे हैं ये हमारे क्लियर हो जाएंगे आगे पूरे। वापस से फॉर्म में चलते हैं और इधर हम एक एंट्री कराएं, Suresh Singh, date of birth बारह तीन दो हज़ार दो, और सिटी के अंदर हम यूज़ करें मुंबई, कोई भी सिटी डाल देते हैं टेम्परेरी, और इधर हम करें पंजाब, और कॉन्टैक्ट नंबर के अंदर कॉन्टैक्ट नंबर हो गए, रजिस्ट्रेशन नंबर 102, ज्वाइनिंग डेट एक एक दो हज़ार तेईस, और क्लास ट्वेल्थ, और कोर्स, कोर्स कर लेते हैं सेलेक्ट HTML, चेक कराएंगे और सबमिट करा देंगे। यहाँ पे कुछ अजीब सा दिखा आपको, अजीब सा कुछ नहीं, ये थोड़ा सा ये स्लो चला है क्योंकि मेरे पास कई नीचे देखो टैब चल रही है इसके अंदर, तो ये जब फ्लैक्चुएट होगा तो आपको महसूस भी नहीं होगा। और आपका डेटा यहाँ पे देखो हमारा स्टोर हो चुका है, साथ में बॉर्डर भी आ चुका है। एक एंट्री और करा के देखते हैं। यहाँ पे मैं दूसरा नाम डालता हूँ, कैप्स ऑन कर लेता हूँ, इस बार सारे कैपिटल लेटर में लिखेंगे। मैं यहाँ पे करता हूँ संजय, और सबमिट करा देंगे। देखो तीसरी एंट्री भी हमारे यहाँ पे फिट हो गई। इनको हमने हाइड करा देना है। तो राइट, इस प्रकार से आप अपने फॉर्म को प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं और एक अच्छा data entry form क्रिएट करा सकते हैं। आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।